देवनगरी सिरोही में हर जीव का स्वागत है, हर जीव स्वच्छन्द विच्रन कर सकता है, करने का पूरा अधिकार भी है ये सिरोही का कालकाजी का तालाब है, खाली पड़ा है सिरनवा की खुबसूरत पहडियां जहां हर प्रकार के जीव जन्तु है, वन्य जीव प्राणी है, रेंगने वाले जीव भी यहां भरपूर है आज नाग देवता के जर्शन हुए नाग देवता की परेशानी ये है कि ये उपर जाना चा रहा है लेकिन उपर शैद इसना जा नहीं पा रहा लेकिन ये फिर भी रिलेक्स है, और आज मैं तो जा रहा था, रुबधा गोशाला लेकिन रुग गया, नाग की रिडा को देख रहा है आराम से, कोई तकलिफ नहीं है और मुझे लगता है इसको इधर जाना चाहिए, ये देखे, ये कौशिस पर इसकी कौशिस वहां अटक जाती है हर बार, क्योंकि ये बहुत नुचा जा नहीं पा रहा अब इसको हम इसने केचर तो हैं नहीं, होते तो शाहिद कुशी हल्प करते इसकी तो चलिए इसको होने दो विच्रण, करने दो बड़ा प्यारा नाग है, बड़ा आज लगता है गोगा जी महाराज के दर्शन हो गया है और बड़े अराम से दर्शन हो गया है, बड़े अराम से कोशिस कर रहा है नाग महराज नाग देवता, बहुत नजदीक से आज नाग देवता को देखने का मौका मिल रहा है पस यही प्रॉब्लम है कि इससे ज़्यादा ये उपर नहीं जा पा रहा है मुझे लगता है इसको इधर जाना चाहिए रास्ता बदल दिया और ये समझ में आ गया इसको लगता है और ये बिल्कुल एकदम सही दिशा में जा रहा है और जाना चाहिए ये देखिए बहुत अराम से अराम से मैं भी चाहूँगा कि ये अपनी सही इस्थान पर पहुंच जा रही है ये पहुंच गया चलिए बलो नाग जी महराज कीजए चलिए बापिस आ रहा है क्योंकि आगी रस्ता नहीं होगा इसको या तो या देख रहा है बना रहा है कोसिश चलो मैं पर नाम करता हूँ नाग महराज को